धम्वपद चित्वग्गो गाथा कथा नमबर 35 सबसे पहले इसकी कथा सुनिये कहानी सुनिये कि ये गाथा यानि कि ये जो सुत हैं कि समय भगनवान बुद्ध ने कहे थे ये बड़ी मैदार स्टोरी है बहुत ही इंट्रेस्टिंग है कि सवित्थी में जैत्वन में 60 के करीब जो भिक्कु थे यानि लोग थे उन्होंने पवज्जा ली और भिक्कु बन गए पवज्जा लेने के बाद में उन्होंने वहाँ से प्रस्थान किया और एक माती का नाम गाउं में पहालों की तेहरटी की नीचे जाके रहने लगे और वहाँ जाके ध्यान साधना विपस्तना मेरिटेशन करने लगे मातीका का मतलब होता है जल प्रभा यानि जो पानी भैता रहता है क्योंकि पाहल के नीचे पानी भैता रहता होगा इसलिए उस गाउं का नाम मातीका पड़ा और मातीका एक जो अभी धम की नियाम अबली है उसको भी बोलते है जिसको पाथी मुक बोलते है या भी धम में आती है धम में आती है तो वो जो गाओं था उस गाओं में एक महिला थी वो महिला 60 भिक्कों की देखवाल करती थी इसलिए उसका नाम मती का माता पड़ गया गाओं करना मती का और माता उसको क्याने लगे नतिगा माता बहुत ज़्यादा उनकी सेवा करती थी और सेवा करते करते उसको धम में जाने की ललक और जानकाई लेने की हुई कि ये करते क्या है उसने भिक्कों से निवदन किया कि आप मुझे भी जो आप करते हो वो मुझे सिखा दुआ तो भिक्कोन है चुकि उसकी सेवा बहुत अच्छी थी और वो जाना चाहती थी, मना करनी सकते थे इसलिए उनको जो विपसना साधना और कैसे धम पैदा होता है, कैसे धम मरता है यानि वे उत्पन होता है, वो सारी सिधान उसको सिखाए प्रेक्टिस करना सिखा दिया चुकि माती का माता का मन बहुत साफ था बहुत अच्छा था और सेवा बहुत करती थी चलिए बहुत जल्दी वो सोतापन होई, सग्दागामी होई यानि कि उसने बहुत तेजी से तरकी कर ली और इतना ज्यादा वेपसना साधरा करने के बाद में उसकी कुछ जो शक्तियां थी, वो आ गई क्यों जब ज्यादा वेपसना ध्यान करते हैं अमन ज्यादा सुद्ध होता है तो वेक्ति के अंदर आटोमेटिक ही जो उसकी नेचुल पावर्स थी, वो डबलप हो जाती है और वो आ जाती है कौन सी उसकी नेचुल पावर्स डबलप होई एनलियाटिक करने की, इसलेशन करने की चीजों को देखने की, आसपास समझने की, चाए मनुस्य है, चाए जानवर है या मौसम है, पेड़ है, पौद है उनको वो देखते ही समझ जाती थी उनकी बॉडि लेंग्वेज से, चाल से, बाज से चीज से, और जो तरंगे वहां से आती थी कि उसके मन में क्या चल दा है उसको चक्खो ग्यान मिल गए चक्खो ग्यान का मतलब है जो आँखो जो देखने का ग्यान होता है दिव्य चक्खो बोलते हैं इनको, यानि कि देखने से ग्यान प्राप्त होता है किसी की बॉडि लेंग्वेज से या जो आसपास, उसको बाद में इसको दिवे जोती बोलते थे और इसको दिवे चक्खु बोलते है तो दिवे चक्खु से मिल गए उसकी आंके खुल गई वो सब समझ लेती थी देखते ही इसके अलावा उसको रिद्धी इद्धी बल मिल गए तो भिक्कों को क्या शकता है और किस भिक्कों के मन में क्या चल रहा है वो सारा का सारा भाप लेती थी और समझ जाती थी कि इस भिक्कों की वस्ता क्या है उसके कहने से पहले वो चीज़े पूरी कर देती थी या उसके वाकिय कहने से पहले बता देती थी कि ये चीज़े ऐसे ऐसे तो भिक्कु बहुत समझे से पढ़ जाते थे एक थे अयंतर भिक्कु अयंतर का मतलब है अन्य यानि दूसरी यानि एपरचित अयंतर भिक्कु तो जो अयंतर भिक्कु थे उन्होंने जो माती का गाउं था वो छोड़ दिया और भग्नवान बुद्ध के पास आए बोल लेती हैं हमारे सरीज में क्या चला है हमारे मन में क्या चला है और हम इतने पके हुए भिक्कु तो है नहीं बहुत सारी बाते हमारे मन में ऐसी भी चलती है जो हम किसे कहना नहीं चायते और वो सब जान लेती है तो बड़ी असमंजस की स्थिती हो जाती है फिर हमारा मन ध् इतनी भी बाते कहीं हैं, वो कोई ना कोई परिस्थिती में, कोई ना कोई इस्थिती में, कोई ना कोई सिच्विशन में, कहीं ना कहीं लोगों को समझाने के लिए कहीं हैं, अचानक से कीवी बातें बहुत कम हैं, जो जिनको उदगार बोलते हैं, जो उदान बोलते हैं, जि यत्थ कामनी पातिनो चित्तस्य दम्थो साधू चित्तंग दंतंग सुखावहं इस जो गाथा है इसमें जो अगर कहीं किसी सबसे पहले दू लग जाता है इसका मंदर दुसकर या कठिन है दू लगा हुआ है पहले सब में दुनिहग हस इसको तीर भागों में तोड़ेंगे तो ये दू निहग और इस आएगा दू माने दुसकर है कठिन है निहग माने है पकड़ना या दवाना या कंट्रोल करना या सप्रेस करना या पनिस्मेंट करना और इसका मतलब है के लिए यानि कि दुसकर है टटेने जिसको पकड़ना अब ये चित्की ये मन की बात हो रही है कि ऐसे मन को जिसको पकड़ना है कंट्रोल करना दवाना दुसकर है मुस्किल है लहूनों यत कामनी पातिनों लहूनों का मतलब है जो छोटा है छुद्र है बहुत छोटा है चंचले दादर भाग जाता है हात मनी आता है मतलब इतना छोटा है जो हमारा मन है जैसे अभी हम यहाँ एक थोल देवाद मन हमारा कहीं हो गया तो कितना छोटा है कहीं कहीं भाग जाता है यत्त कामनी पातो, यत्त माने जहां कामनी पातो काम के अंदर, यानि काम वासना के अंदर, कामनी पातो का मतलब है इधर उधर, यानि तेजी से आता जाता है, क्या है जहां हमारा मन काम वासना में तेजी से इधर उधर आता जाता रहता है, यानि कि ऐसे मन को कंट्रोल करना, समालना दुसकर है जो इतना छोटा है और जो काम वासनाव से भरा हुआ है जो बहुत तेजी से इधर-उधर आता जाता रहता है चित्त से दम्तो साधू यानि चित्त के लिए दम्तो का मदद दमन किया हुआ साधा हुआ, कंट्रोल किया हुआ साधू माने सुख पूर्वक है जब हम कहते हैं साधू, साधू, साधू इसका मतलब यह भी होता है सुख पूर्वक है, सुख पूर्वक है और इसका मतलब यह भी होता है कि ऐसा सब के साथ हो, ऐसा सब के साथ हो तो यहां यह कहते हैं कि ऐसा चित जो दमन किया हूँ यानि जिसको साथ लिया है, जिसको टेंड कर लिया है, जिसको समझा लिया है, वो सुख कर होता है चित्तंग दत्तंग सुखावं चित्तंग यानि के चित्त को मन को दत्तंग माने दंत जो होता है जो दंत कथा आपने सुनी होंगी दंत कथा क्या है दंत कथा का मतलब है दमन करने की कथाएं भगवान बुद्ध की कथाएं होती है उनको दमन कताय बोलते हैं, इसको दंत भी बोलते हैं, दंत माने, तो दंत माने दात भी होता है, मगर यहाँ दंत का मतलब है, दमन करना, कंट्रोल करना, उसको सिखाना, यानि मन को, सिखाये हुए मन को, जो हमने सिखाया है, उसको सुखा वहंग, वो सुख कर होता है, यह इस गाथा का मतलब है इसको अगर सलभासा में बोलेंगे तो इस प्रिकार है ऐसे चित का सईयत करना अच्छा है जिसको सईयत करना कठिन है चो कामना से भरा सीगर इधर उधर चला जाता है सईयत किया गया चित मन सुख देने वाला होता है ये इस गाथा का मतलब है इसमें जो दंत सद आया है वो बहुत important सद है क्योंकि दंत का मतलब होता है दमन आपने दंत कता हैं बहुत सारी सुनी होंगी जितनी भी दंत कता हैं दुनिया में दंत के नानाम से आती है वो दमन करने वाली है जो बुराईयों का दमन करने वाली है या मन को दमन करके कंट्रोल में लेके आने वाली है बुद्ध की सारी कथाओं को सारी गाथाओं को दंत कथाओं के नाम से पुरी दुनिया में जाना जाता है चाहे बलही कोई भी आदमी उन दंत कथाओं पे अपना अधिकार जमाई अपन नाम लखे मगर दंत का मतलब दमन होता है दमन किसका मतलब है जो हमारी पाप कारी चीजे है जो हमारा पाप है जो हमारा मन है जो कंट्रोल में नहीं है उसको दमन करके कंट्रोल में ले करना दमन का मतलब ऐसा नहीं होता है कि किसी को खतन करना दमन का मतलब है कंट्रोल में करना, साधना, ट्रेन करना इसको दमन बोलते हैं और कथाओं को दमन कथा या दंत कथा बोलते हैं धन्यवाद प्र भांप शुप्राएब दोटकी शुट्स प्राइब कर दो चान सेट और प्राइब कर दोक्ता नहां बढगीक हो लो खवाब झाल झाल